हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं HanumanSevliya एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel HSLtechnicalsupport पर स्वागत करता हूं। और यहां पर हम बात करेंगे विवाह समारोह में शामिल होने वाले व्यक्तियों की सूचना SDM को यानी उपखंड अधिकारी को कैसे दें। आपने देखा होगा जो पिछली यहां पर गाइडलाइन थी 3 मई तक जो लागू थी उसमें आपको कैसे सूचना देनी थी उसका हमने वीडियो डाला था, काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला, काफी लोगों के कमेंट भी आए। तो अभी हम उसी को लेकर ये नेक्स्ट वीडियो जो 3 मई से लेकर 17 मई तक जो गाइडलाइन है उसमें यहाँ पर ये अनिवार्य किया गया है। यहाँ पर आप पहले आपको 50 मेहमानों की अनुमति थी, अब यहाँ पर आपको 31 मेहमानों की अनुमति है और उनकी भी आपको लिस्ट देनी होगी। अगर आप लिस्ट नहीं देते हो तो आपको 1 लाख तक का जुर्माना लग सकता है। तो यहाँ पर बी केयरफुली, मैं इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ कैसे आपको इसकी सूचना देनी है और कैसे आपको जो परमिशन प्राप्त करनी है और उसके बाद में आप यहाँ पर शादी या विवाह समारोह कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना है और वीडियो कौन सा पार्ट आपको पसंद आता है और ऐसी जानकारी आपको पसंद आती है तो आप हमें कमेंट जरूर करके बताएं और वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी ग्रुपों में शेयर करें। तो यहाँ पर हम चलिए बताते हैं आपको फॉर्मेट है क्या। देखिए आपको दोनों आवेदन यहाँ पर अप्लाई करना है, दोनों आवेदन आपको भरना है। विवाह समारोह में शामिल होने वाले व्यक्तियों की सूची गृह विभाग द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार विवाह समारोह में केवल 31 व्यक्तियों की अनुमति रहेगी तथा 31 मेहमानों की सूची उपखंड अधिकारी को उपलब्ध करानी होगी। अनुमत व्यक्तियों की सूची विवाह समारोह के मुख्य द्वार पर आवश्यक रूप से चस्पा हुई होनी अनिवार्य है। अनुमत व्यक्तियों की संख्या के अतिरिक्त कोई भी मेहमान अनुमति नहीं होगा। मास्क और सामाजिक दूरी का विशेष रूप से ध्यान रखना जाना चाहिए। आयोजनकर्ता द्वारा अनुमत संख्या में उल्लंघन पाए जाने पर गाइडलाइन के परिशिष्ट जी के अनुसार लगाया जाएगा। तो मतलब यहाँ पर आप जुर्माना देख सकते हो कि किस प्रकार यहाँ पर लगाया जाएगा। तो यहाँ पर आपको उसका जो भी मेहमान आ रहे हैं उनका आप यहाँ पर नाम लिख दीजिए, उनका आधार नंबर और उनका मोबाइल नंबर ये यहाँ पर आप नोट कर दीजिए। उसके बाद में ये आप 31 है तो 31 यहाँ पर आप अपने मेहमानों की अनुमति आप ले सकते हैं। उसके बाद आवेदक के हस्ताक्षर, फिर आवेदक का दिनांक, आज दिनांक पर दिनांक को स्थान पर विवाह कार्यक्रम होने के लिए प्रस्तुत सूचना दे दी गई है। ये यहाँ पर सील वगैरह लग जाएगी। तो ये आपका ये भी एक आपको आवेदन फॉर्मेट भरना है और एक आवेदन जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया वो भी आपको भरना है। तो वो ये वाला आवेदन, इन दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा। विवाह आयोजन के लिए सूचना, उपखंड अधिकारी, आवेदक का नाम वगैरह, ये आपको फॉर्मेट भर लेना है, ये गाइडलाइन आप पढ़ सकते हो। उसके बाद में ये भी आपको साइन करके और ये भी साथ में लगा देना है। ये दोनों फॉर्मेट आपको भरना है और यहाँ पर आपको इनके साथ में क्या डॉक्यूमेंट लगाना है वो आपको मैं बता देता हूँ। वर और वधू की जो आईडी है, जैसे कि उसकी मार्कशीट या फिर आधार कार्ड, ये लगाना है और उनके माता पिता का भी आपको आधार कार्ड वगैरह लगाना है। और यहाँ पर ध्यान रखें, एक शादी का आपके पास कार्ड है तो वो भी लगा देना है साथ में। ये सभी डॉक्यूमेंट आपको ईमेल भेजना है SDM को। ईमेल कैसे भेजेंगे वो आपको मैंने पिछले वीडियो में बताया और इसी वीडियो में मैं बता देता हूँ। आपको यहाँ पर अपने SDM की आपको गूगल पे टाइप करना है। गूगल पर आप क्या टाइप करोगे, गूगल पे टाइप करोगे शादी परमिशन शादी परमिशन है SDM email ID. तो यहाँ पर आप टाइप करोगे, मैंने पिछले वीडियो में सारी जानकारी दी है, उस लिंक, उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो वहाँ से देख सकते हो। तो ये आप टाइप करोगे, उसके बाद में यहाँ पर जो आपका जिला है उसकी यहाँ पर सभी तहसीलों की ईमेल जो SDM ऑफिस आपके जो नियरेस्ट लगता है उन सभी की मेल आईडी आ जाएगी। उस मेल आईडी को आपको कॉपी करके और अपने फ़ोन में पेस्ट करके मेल भेज सकते हो। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ मेल कैसे करना है आपको। यहाँ पर हम ईमेल आपको ओपन कर लेना है, आप अपने फ़ोन से फ़ोटो खींच के भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको कंपास पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो मेल आईडी आपको मिली है, जैसे SDM ऑफिस जो भी है आपका, वो आपको यहाँ पर ईमेल आईडी डाल देनी है। ईमेल आईडी आपको डालोगे, ईमेल आईडी डालने के बाद में आपको, चलिए हम यहाँ पर एक डाल देते हैं, ईमेल आईडी डाल देते हैं। ईमेल आईडी डालने के बाद में आपको सब्जेक्ट में लिख देना है विवाह आयोजन के लिए परमिशन, और यहाँ पर आपको अटैच पे जाना है और जो भी आपके अटैच जो फाइल आपको अटैच करनी है, जैसे आपने जो भी जो भी आपने यहाँ पर जो भी फ़ोटो खींच के रखा है आपने अपने मोबाइल में, जो फॉर्म भर के, और उन सभी की यहाँ पर अटैच कर देना है। अटैच करने के बाद में आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर सेंड कर सकते हो। तो ये आपका मेल उनके पास चला जाएगा। फिर आपको यानी आपको वो चेक करेंगे, चेक करके आपको रिप्लाई दे देंगे और रिप्लाई आपको परमिशन दे देंगे। तो ऐसे आपको परमिशन मिलेगी विवाह आयोजन के लिए और 1 लाख के जुर्माने से आप बच सकते हो। अगर ये मेरी जानकारी आपको पसंद आई है और या किसी प्रकार की आपको समस्या आई है या किसी प्रकार की और जानकारी आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है, कमेंट करके आप हमें जानकारी हमसे आप ले सकते हो। और ये दोनों ही आवेदनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और पिछले वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप जाके वो वीडियो जरूर देखें और ये जो फॉर्मेट है ये डाउनलोड कर लें और वर वधू की आईडी साथ में लगाएं, उनकी माता पिता की आईडी लगाएं और शादी का कार्ड भी साथ में लगा सकते हैं और ये सब ईमेल कर दें। ईमेल से आपको परमिशन मिल जाएगी। ईमेल आईडी कैसे निकालना वो भी मैंने आपको बता दिया है। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई है तो यहाँ पर वीडियो को लाइक करना बनता है और वीडियो को शेयर करना बनता है अपने सभी ग्रुपों में, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और ऐसे ही वीडियो, ऐसे ही जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल ऑन कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं एक और फ्रेश वीडियो के साथ में। जय हिंद, जय भारत।